हालो फ्रेंड्स वेलकम इंदा टैग यानि की टैक ऑटो गियान में आपका स्वागत है और दोस्तों आज मैं लेके आँ हूँ एक गर्मा गर्म और इंट्रेस्टिंग टॉपिक बहुत ही फ्रेंड्स को बहुत सारे लोगों को इंतार था कि कब टॉयोटा अपनी बलैनो लॉंच करेगी या नहीं करेगी अगर करेगी तो किस नाम से करेगी सुरूथ कि जी हां दोस्तों वह आपका इंतंजार खरता हो चुका है क्यूंकि जून एंड्ड Тक हो सकता है कि पुरानी बलैनो रीबैज्ड होकर आ रही है अब उसमें वो इंजन नहीं आएगा जो औरेड़ी वो मरूती में मिल रहा था 1.2 लीटर यहाँ पे 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन ही मिलेगा के टैन सीरीज का ही मिलेगा लेकिन इंजन सी सीरीज का होगा जो की एक नया इंजन है रिफाइंड इंजन होगा और ये गाड़ी BS6 कंप्लाइंट भी होगी जी हाँ दोस्तों क्योंकि 2020 में आपको पता है कि BS6 अप्लाई हो जाएगा BS6 जो पुराना इंजन यूज नहीं हो सकता था जो कि BS4 स्टेंडर्स के चलता था यहाँ पे गाड़ी में आपको कुछ कॉस्मेटिक चेंजिस देखने को मिलेंगी फिलहाल अभी तक हमारे पास जो पिक्चर आ रही है वो इधर दर से वायरल हुई पिक्चर ही है लेकिन जो exact गाड़ी में जो cosmetic changes होंगे वो actually company ने अपना secret ही रखा हुआ है confidential ही है अभी disclose नहीं हुआ लेकिन उसका नाम disclose हो चुका है कुछ हमारे जो news के सूतर है उनके accordingly ग्लैंजा गाड़ी का नया नाम है जी हाँ लेकिन अंदर गाड़ी में आपको देखने में changes काफी मिल सकते हैं जैसे की infotainment system, dashboard में कुछ थोड़े बहुत changes होंगे लेकिन overall गाड़ी same है जो build quality है वो भी आपको same मिलेगी जो metal sheet है वो भी आपको same ही मिलेगी यहाँ पे लेकिन यहाँ पे आपको engine एक नया मिल रहा है यह engine भी मारूती की तरफ से ही है Toyota की तरफ से नहीं है 1.2 liter engine है, K12 engine है, C series का यह नया engine है जो मारूती अपनी नई baleno BS6 के साथ भी use करेगी जी हाँ बलेनो मारूती की तरफ से दो engine options में मिलेंगी दोनों petrol options ही होंगे diesel next year हो सकता है बंद हो जाए यहाँ पे आपको एक ही petrol engine option मिलेगा Toyota के साथ जो की K12 C series का engine है, शांदार engine होने वाले हैं, emissions भी इसके काफी कम हो जाएंगे mileage भी काफी improve हो जाएगा और जो Glenza है Toyota की तरफ से ही sales करी जाएगी और पूरी की पूरी जो उसकी servicing है after sales services होंगी वो Toyota ही deal करेगा तो my dear friends, यह छोटा सा topic और breaking news आपको कैसी लगी है, इसको share जरूर करें तो मिलते हैं next video में, thank you friends